Guys, welcome back to House of Ambition. मैं नेहा हाजिर हूँ हमारी general test सीरीज़ की एक नई वीडियो के साथ। इस सीरीज़ में हम आपको हर दिन 25 क्वेश्चंस करवाते हैं जो कि आपके general test से रिलेटेड हैं, ठीक है, जो कि आपकी cuet में काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाले हैं। तो अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है गाइस, देन आई सजेस्ट कि आप हमारे चैनल को विजिट करें और जहां पर आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहां पर हमारे पास बहुत सारी वीडियोज़ हमने अपलोड करी हैं general test से रिलेटेड। साथ ही साथ आपको मिलेंगी कुछ इंसाइट्स जिसमें बच्चों ने अपने एक्सपीरियंस को शेयर किया है रिगार्डिंग cuet कि how you should manage your time और लास्ट के कुछ दिनों में preparation कैसे करनी चाहिए, ठीक है। तो प्लीज़ विजिट करिएगा हमारे चैनल को और सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस का पता आपको पहले ही चल जाए। तो without any further ado let's move towards the question. पहला question, Rajatarangini is written by. Rajatarangini एक बुक है, किसने, वो किसने लिखी है? A Banabhatta, B Shrilal Shukla, C Firdausi, D Kalhana. इसका आंसर है कल्हाना, ठीक है। It is also known as the first historical book of India, मतलब राजतरंगिणी को पहली हिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है। कल्हाना ने लिखी है, ये एक कश्मीरी राइटर थे। Next, Mahabharata is written by A Valmiki, B Vishnu Sharma, C Bharat Muni, D Ved Vyas. इसका आंसर है D Ved Vyas. Okay, next question, who invented revolver? इन चारों में से किसने रिवॉल्वर का इन्वेंशन किया था? A Samuel Colt, B Lister, C Webley, D Swenton. इसका आंसर है A Samuel Colt. Okay, next question, who invented telephone? I think बहुत ऑब्वियस और बहुत नोन क्वेश्चन है ये। टेलीफोन का इन्वेंशन किसने किया था? A Baird, B Graham Bell, C Colt, D Robert Watson. इसका आंसर है बी ग्राहम बेल, ठीक है, Alexander Graham Bell. Next question, Edison is related to the invention of. Edison ने इन चारों में से किसका इन्वेंशन किया है? A radio, B electric bulb and gramophone, C television, D audio.
इसका आंसर है इलेक्ट्रिक बल्ब एंड ग्रामोफोन। इन दोनों का ही इन्वेंशन किसने किया है? एडिसन ने। आगे बढ़ते हैं। Who is famous for inventing fountain pen? Fountain pen का इन्वेंशन करने के लिए किसे जाना जाता है? A Jesus, B Harvey, C Water, Waterman, D Stephenson. इसका आंसर है वाटरमैन। ठीक है, इन्हें जाना जाता है कि इन्होंने फाउंटेन पेन का इन्वेंशन किया था। Next, who invented steam engine? Steam engine का आविष्कार किसने किया? A James Watt, B Macmillan, C Stephenson, D Watson. तो आई थिंक ये सब लोग, ज़्यादातर लोग जानते होंगे। इसका आंसर क्या है? ए जेम्स वॉट। ठीक है, James Watt is famous for the invention of steam engine. आपकी हिस्टोरिक हिस्ट्री की बुक्स में इसके बारे में कई बार मेंशन किया जाता है। ठीक है, next question, the president of China is, इन चारों में से कौन से चाइना के प्रेसिडेंट है? इसका आंसर क्या होगा? बी जी जिनपिंग। ठीक है, काफ़ी टंग ट्विस्टिंग नेम होता है इन लोगों का, तो इसीलिए इनका नाम क्या है? Xi Jinping. Next question, how many companies make up Sensex index? कितनी कंपनीज मिलके सेंसेक्स का इंडेक्स बनाती हैं? A twenty, B forty, C thirty, D fifty. इसका आंसर है सी थर्टी। ओके, यानी थर्टी कंपनीज मिलके दे कॉन्स्टिट्यूट सेंसेक्स का index. Next, currency of South Africa is, South Africa की करेंसी को क्या कहा जाता है? A yen, B rand, C dollar, D pound. इसका आंसर है B rand. Rand is the currency of South Africa. Next question, currency of Japan is, अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो को देखा होगा तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन revise भी हो रहे होंगे, क्योंकि इसमें दो तीन क्वेश्चन का रिपीटेशन भी है। तो ऑप्शंस है ए लीरा, बी खली, सी येन, डी चेन। इसका आंसर है C yen. Okay, next question, the former headquarters of Interpol situated at Lyons but at present in Interpol, यानी कि इंटरनेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन कह सकते हैं या फिर ऑर्गेनाइजेशन है। इसका जो हेडक्वार्टर्स था पहले लियोन्स में था, बट अब कहाँ पर है? A Lyon, B Berlin, C Paris, D Brussels.
इसका आंसर है सी पेरिस। ओके, अब वो पेरिस में है इंटरपोल का headquarter. Next question 13, the land of midnight sun is, इनमें से किसे the land of midnight sun कहा जाता है, मतलब आधी रात को वहाँ पर सूरज दिखता है। A Norway, B Sweden, C Japan, D New, New Zealand. इसका आंसर है नॉर्वे। ठीक है, तो नॉर्वे जो है सिंस वो एक, अ, फ्रिजिड जोन वाली कंट्री है, मतलब it comes in frigid zone, आपके आर्कटिक के पास आती है, तो वहाँ पर मोस्टली क्या होता है, जो सन है ना वो रात को ही दिखाई देता है। Okay, next, the gas leaked out of Union Carbide factory in Bhopal was, इन चारों में से कौन सी ऐसी गैस है जो यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री से लीक हुई थी भोपाल गैस, अ, ट्रेजेडी में? A sulphur dioxide, B carbon monoxide, C methyl isocyanide, D none of these. इसका आंसर है मिथाइल आइसोसाइनाइड्स। ठीक है, ये वाली गैस थी जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों की डेथ भी हो गई थी। Next question, the oldest democratic system of the world is, दुनिया का सबसे पुरानी डेमोक्रेसी इनमें से कौन सी है? A England, B Greece, C India, D USA. इसका आंसर है D USA. USA is the oldest democracy, India is the largest democracy. ठीक है, फ़र्क है दोनों में। आगे, World Red Cross Day is celebrated on, अब ये जो ये जो रेड क्रॉस है वो एक सोसाइटी है, अ, जो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स या फिर पर्पस के लिए काम करती है, बेसिकली हेल्प पहुंचाना अलग-अलग जगहों पे जहां पर हेल्प की ज़रूरत है। तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे कहाँ, कब सेलिब्रेट किया जाता है? A May 8, B July 12, C August 17, D January 25। इसका आंसर है मई 8। ठीक है, 8 मई को World Red Cross Day celebrate किया जाता है। Next question, World Ozone Day is celebrated on A October 7, B September 16, C 15 November, D 5 December. इसका आंसर है 16 सितंबर। ठीक है, और गाइज अगर आप लोगों को, अ, शायद आप इसके बारे में जानते हो कि जो ओजोन है वो हमारे एटमॉस्फेयर के कौन से लेयर में आती है? It comes in stratosphere. Okay, आगे बढ़ते हैं। World Consumer Right Day is celebrated on July 19, 5 December, 15 March, 15 September. इसका आंसर है March 15। Okay, next question, who is the prime minister of Iraq? इनमें से कौन से इराक के प्राइम मिनिस्टर हैं?
A Alvi, B Haider al Abadi, C Ahmad Chalabi, D Mustafa al Kadhimi. इसका आंसर है Mustafa al Kadhimi. Next question, Olympic will be 2024 held at, जो 2024 में ओलंपिक होने वाले हैं वो कहाँ पर आ, होंगे? A Paris, B Tokyo, C Beijing, D Rio de Janeiro. इसका आंसर है Paris. That is why they called Paris Olympics. ठीक है, नेक्स्ट, स्पाइडरमैन क्रिएटेड बाय, जो एक बहुत ही फेमस कार्टून कैरेक्टर हैं स्पाइडरमैन, उन्हें किसने क्रिएट किया था? A Stan Lee, B Roger Moore, C Lee walk Lee Falk, D H R Herz. इसका आंसर है रॉजर मूर। ठीक है, स्टैनली ने नहीं किया है, रॉजर मूर ने किया है। Next, India's first electric car is known as A Reva, B Meva, C Mova, D Biva. इसका आंसर है ए रीवा। ठीक है, next, rain drops are spherical due to, rain drops की जो शेप होती है वो स्फेरिकल क्यों होती है? A air friction, B surface tension, C viscosity, D none of these. इसका आंसर क्या है? B surface tension. जो सरफेस टेंशन है बेसिकली वो फिनोमेना ये कहता है कि water has the ability to occupy the least area, जिसकी वजह से वो अपने आप को सिकोड़ता रहता है। ठीक है, इसी वजह से सरफेस टेंशन की वजह से क्या होता है, वाटर की जो ड्रॉपलेट की शेप होती है ऊपर से नीचे आते वक्त वो स्फेरिकल हो जाती है। Next, low temperature deals by, low temperature किससे डील करता है? A refrigerator, B cryogenics, C froze, cryogenics, D none of these. इसका आंसर है क्रायोजेनिक्स। ठीक है, next, the best conductor of heat among liquid is, इन चारों लिक्विड्स में से सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट कौन है? A mercury, B alcohol, C water, D ether. The answer would be A mercury. ठीक है, next, a thermostat is a device for A switching off appliances, B measuring temperature, C regulating temperature, D heat producing. अब इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि आपके कितने सही हुए बाकी बच-, बचे क्वेश्चंस में। ठीक है, so all the best for your CUET and I hope you enjoy this session, and for more sessions as these please subscribe to our channel. Bye bye.